कर्नाटक में हमने तीनों सीटें जीते। तीन सीट जीतने वाले थे, पर ऑपरेशन लोटस के बावजूद हमें तीन सीट मिले। हमारे तीन रिटायरिंग मेंबर थे और हमें तीन सीट मिले हैं। मैं जानता हूँ हिमाचल के बारे में आप जानना चाहते हैं। मैं थोड़ा आपको हिमाचल की क्रोनोलॉजी बता दूँ। दिसंबर 2022 को Himachal Pradesh में कांग्रेस पार्टी को स्पष्ट जनादेश मिला था। प्रधानमंत्री के प्रचार के बावजूद, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी के प्रचार के बावजूद, मोदी सरकार के मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर के प्रचार के बावजूद Himachal Pradesh की जनता ने कांग्रेस पार्टी को स्पष्ट बहुमत दिया। हमारी सरकार बनी और कुछ ही दिन बाद एक बड़ा संकट उनको सामना करना पड़ा। एक अत्यंत घातक प्राकृतिक आपदा आई, लाखों लोग विस्थापित हो गए, कई लोग ने अपनी जानों भी गवाई, करोड़ों रुपया का प्रॉपर्टी को नुकसान हुआ, पर प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार की ओर से कोई सहायता नहीं मिली। कांग्रेस पार्टी के मांग के बावजूद, हिमाचल के मुख्यमंत्री के प्रधानमंत्री को खत लिखने के बावजूद इसको राष्ट्रीय आपदा नहीं घोषित किया गया। तो लगातार 2023 को कांग्रेस पार्टी, मुख्यमंत्री, मंत्री, एमएलए सब राहत कार्य में लगे रहे और पहली बार मैं समझता हूँ हमें देखना पड़ा कि एक राज्य में ऐसा भयंकर प्राकृतिक आपदा आया है और केंद्र सरकार से कोई सहायता या राहत नहीं मिल पाई। हमारे जनादेश के आधार पर एक राज्यसभा सीट हमारे लिए तय था।
पर अफसोस की बात है कि अंत में लॉटरी सिस्टम के आधार पर बीजेपी के उम्मीदवार चुने गए। क्रॉस वोटिंग हुआ है, इससे हम भाग नहीं सकते। बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और हमारे देश के जाने माने वकील, कांग्रेस के एक प्रभावशाली प्रवक्ता, सांसद अभिषेक मनु सिंघवी इस सीट जीत नहीं पाए। ये हमारे लिए अफसोस की बात है। हमारे पार्टी के तीन वरिष्ठ नेता अभी Shimla में हैं। छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री डी के शिवकुमार जी और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपिंदर सिंह हुड्डा जी। इनके साथ साथ हमारे प्रभारी राजीव शुक्ला जी भी मौजूद हैं। उनके कांग्रेस अध्यक्ष से बात हुई है आज सुबह और कांग्रेस अध्यक्ष ने उनको कहा है कि आप सभी विधायकों से मिलें, सबको सुने, जो उनकी शिकायतें हैं, जो उनकी मांगे हैं। क्रॉस वोटिंग हो गया है, पर अभी आगे की बात सोचने के लिए है। ये जो क्रॉस वोटिंग को लेकर एक साजिश रचाई जा रही है कि कांग्रेस सरकार को गिराई जाए, इस ऑपरेशन लोटस का सामना करने के लिए क्या क्या कदम कांग्रेस पार्टी को उठाने हैं। कांग्रेस अध्यक्ष ने इन तीन बड़े हमारे वरिष्ठ साथियों से कहा है कि आप सभी से मिलिए, सभी के मन में क्या है, क्या मांगे हैं, क्या शिकायतें हैं, वो सुनिए और मुझे जल्द से जल्द रिपोर्ट पेश कीजिए। मैं अभी अभी कांग्रेस अध्यक्ष से भी मेरी बात हुई है और उनका ये भी कह, यही कहना है कि उन्होंने इन ऑब्जर्वरों को कहा है सबसे बात कीजिए, सारे विधायकों से बात कीजिए और मुझे जल्द रिपोर्ट सौंपिए ताकि अगले का रास्ता क्या होगा हमारे लिए, उस पर हम एक अंतिम निर्णय ले सकें।
ਨਮਸਕਾਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀਨ cath lab White Medical College and Hospital Bhungar ਚ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਸਿੱਧਾ ਵਾਈਟ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਆਓ, ਇਲਾਜ ਕਰਾਓ। ਸਲਾਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ। ਧੰਨਵਾਦ।